भक्तिमती आंडाल या रंग नायकी। भक्तिमती आंडाल के बारे में आज हम लोग देखते हैं। श्रद्धा और विश्वास के साथ भगवान की जो जैसे भजता है, भगवान भी उसे उसी भाव से भजते हैं। जो सीता और राधा के प्राणाधार पति थे, जो कौशल्या और यशोदा के लाडले लाल थे, जो सुग्रीव और अर्जुन के सखा थे, जो रावण और शिशुपाल के शत्रु थे, वे ही भगवान इस कली काल में भी सूर, तुलसी, मीरा तथा नंददास आदि भक्तों के सामने प्रत्यक्ष रूप में प्रकट हुए और उन्हें अपनी लीलाएँ दिखलाई। भगवान सर्वत्र सर्वदा विष्णु व्यापक तो हैं ही, परंतु जहाँ प्रेम है वहाँ वे भक्त के इच्छित स्वरूप में साक्षात प्रकट हो जाते हैं। हमारा यह दृढ़ विश्वास है और हम डंके की चोट पर यह कह सकते हैं कि आज भी हम अनन्य प्रेम, अखंड विश्वास और अविचल श्रद्धा द्वारा परमात्मा को प्रकट साक्षात रूप में देख सकते हैं। उनसे रूबरू दो दो बातें कर सकते हैं और अपने जीवन को कृत्य कृत्य कर सकते हैं। आवश्यकता है दृढ़ विश्वास और अटल अनन्य प्रेम की। आज हम एक ऐसे ही परम भक्तिमती देवी का दिव्य चरित वर्णन कर रहे हैं, जिसने प्रभु को पति के रूप में भजा और जिसे हरि ने पत्नी के रूप में अंगीकार किया। प्राचीन काल में दक्षिण भारत में कावेरी तट पर स्थित एक गाँव में विष्णुचित्त नामक एक परम वैष्णव भक्त रहते थे। वे बड़े ही आस्तिक और धर्मनिष्ठ पुरुष थे। अहर्निश वे भगवत भजन, हरि कीर्तन और नाम जप में निरत रहते थे। उन्हें भगवान के सिवा और कुछ सुहाता ही नहीं था। बड़ा ही सुरम्य उनका एक तुलसी का उपवन था। वे नित्य वे नित्य प्रातःकाल तुलसी के थालों में जल डालते और तुलसी दल ही माला बनाकर भगवान का श्रृंगार करते। एक समय प्रातःकाल जब वे घड़े में जल भरकर तुलसी सींचने गए तो वहाँ उन्हें परम मनोहर नवजात कन्या दिखाई पड़ी। उन्होंने बड़े स्नेह से उस बालिका को उठा लिया तथा उसे वटपत्रशायी भगवान नारायण के चरणों में रखकर कहा, प्रभु, यह तुम्हारी ही संपत्ति है जो तुम्हारी सेवा के लिए आई है, इसे अपना आश्रय दो। इस पर मूर्ति में से शब्द आया, इस लड़की का नाम कोदई रखो और इसे अपनी ही लड़की मानकर इसका लालन पालन करो। कोदई का मतलब है फूलों के हार के समान कमनीय। इस लड़की को आगे चलकर जब भगवान का प्रेम और उनकी कृपा प्राप्त हो गई, तब लोग इनको आंडाल कहने लगे थे।
रात में भगवान ने स्वप्न में विष्णु चित्त जी को कन्या का सारा हाल बताया। वराह अवतार में मैंने पृथ्वी का उद्धार किया था। तब पृथ्वी ने मुझसे पूछा कि आपको किस प्रकार की पूजा परम प्रिय है? उस समय मैंने बतलाया था कि मुझे नाम कीर्तन तथा पत्र, पुष्प, फल, तोय की पूजा सर्वप्रिय है। मुझे प्राप्त करने के लिए भक्त मेरे नाम कीर्तन करें और प्रेम भक्ति के साथ मेरी पूजा अर्चना करें। मेरी उस बात को हृदय में धार, धारण कर पृथ्वी इस कन्या के रूप में प्रकट हुई है और अब तुम्हारे घर में बसना चाहती है। यदि तुम इस कन्या की सेवा करते रहोगे तो अवश्य परम पद को प्राप्त होगे। ब्राह्मण ब्राह्मणी इस कन्या को पाकर परम प्रसन्न हुए। यथा समय उन्होंने कन्या के जाति कर्मादि संस्कार किए। लड़की जब बोलने लगी तो उसके मुख से विष्णु के अतिरिक्त कोई दूसरा नाम ही नहीं निकलता था। जब वह कुछ बड़ी हुई तो भगवान के गीत गाने लगी। पिता के मंदिर चले जाने पर वह उनके पीछे उपवन की रखवाली करती और भगवान की पूजा के लिए फूलों के हार गूंथती। कन्या की बनाई माला को लेकर विष्णु चित्त ब्राह्मण श्री रंगनाथ जी के मंदिर में जाते और माला भगवान की माला भगवान को चढ़ाते थे। जब वह कुछ और बड़ी हुई तो भगवान रंगनाथ को अपने पति के रूप में भजने लगी। वह अपने प्रियतम के प्रेम में अपने आप को इतना भूल जाती कि भगवान के लिए गूंथे हुए हार को स्वयं पहनकर दर्पण के सम्मुख खड़ी हो जाती और अपने सौंदर्य की स्वयं प्रशंसा करती हुई कहती, क्या मेरा सौंदर्य मेरे प्रियतम को आकर्षित कर सकेगा? एक दिन मंदिर के पुजारी ने विष्णु चित्त की माला यह कहकर लौटा दी कि उसमें किसी मनुष्य के सिर का बाल लगा हुआ है। ब्राह्मण को यह सुनकर बड़ा दुख हुआ। उन्होंने ताजे पुष्प चुने, नवीन हार बनाया और भगवान को अर्पण किया। दूसरे दिन भी पुजारी ने कहा कि माला कुछ मुरझाई हुई है। विष्णु चित्त ने अपने मन में सोचा कि अवश्य ही इसमें कोई न कोई रहस्य होना चाहिए। वे जब इसका कारण घर पर ढूँढने में लगे, तब उनकी दृष्टि अचानक अपनी लड़की पर गई। उन्होंने देखा कि वह पर्दे के पीछे नवीन पुष्पों का हार पहने दर्पण के सम्मुख खड़ी है और मन ही मन अपने प्रियतम भगवान से कुछ बातें कर रही है। वे दौड़कर लड़की के पास गए और चिल्लाकर बोले, बेटी, यह तूने क्या किया? तू पागल तो नहीं हो गई? जो भगवान के लिए तैयार किए हारों को स्वयं धारण कर जूठा कर रही है। विष्णु चित्त ने फिर से दूसरे हार बनाए और प्रभु को चढ़ाया। लेकिन आंडाल तो अपने को प्रभु के चरणों में समर्पित कर चुकी थी। समर्पण जब संपूर्ण होता है तो देवता को स्वीकार होता ही है। आवश्यकता इस बात की है कि हृदय को प्रभु के चरणों में चढ़ाते समय वह सर्वथा शून्य, सर्वथा निवारण, सर्वथा निरा, निरावरण रहे। आंडाल का मधुर और संपूर्ण समर्पण भला भगवान को अंगीकार क्यों न हो।
उसी दिन रात को विष्णु चित्त को भगवान ने स्वप्न में आदेश दिया, मुझे आंडाल की पहनी हुई माला धारण करने में विशेष सुख मिलता है, इसलिए वही हार मुझे चढ़ाया करो। अब तो विष्णु चित्त को अपनी कन्या के महत्व का पूरा निश्चय हो गया। कुछ दिनों पीछे आंडाल की धारण की हुई मालाओं को ही वे भगवान को निवेदन करने लगे। जब हृदय हरि के चरणों में चढ़ा दिया जाता है तो फिर संसार की कोई भी चर्चा नहीं सुहाती है। जिसने अपने चित्त को मुझमें ही लगा दिया है, वह मुझको छोड़कर ब्रह्मपद, इंद्रपद, चक्रवर्ती राज्य, सारी पृथ्वी या पाताल लोक का राज्य, योग की सिद्धियाँ अथवा मोक्ष आदि किसी की भी कामना नहीं करता। आंडाल भी अहर्निश प्रभु के प्रेम में माती फिरती। एक दिन उसने अपने धर्म पिता से बड़े ही अनुनय विनय के साथ दिव्य धामों तथा तीर्थ स्थानों के विषय में पूछा। विष्णु चित्त का चित्त प्रभु के चरणों में अनुरागी तो था ही, वे बहुत प्रेम और श्रद्धा भरे शब्दों में अपनी बेटी से कहने लगे, भगवान तो सर्वत्र ही समरूप में विराजमान है, उनका कभी कहीं भी अभाव नहीं, परंतु खास खास स्थानों में खास रूपों में विराजते हैं। उन्हीं में से कुछ ये हैं, श्री वैकुंठ धाम में भगवान वासुदेव निवास करते हैं, आमोद लोक में संकर्षण या बलराम रहते हैं, प्रमोद लोक में प्रद्युम्न और अनिरुद्ध निवास करते हैं, श्वेत द्वीप में क्षीरसाई भगवान विष्णु निवास करते हैं, बदरी वन में नर नारायण रहते हैं, नीमसार में भगवान हरि का स्थान है, मुक्तिनाथ में भगवान शालग्राम तथा साकेत, अयोध्यापुरी में अपने स्वरूप भूत भाइयों के सहित मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री रामचंद्र जी रहते हैं, मथुरा में भगवान यदुनाथ का निवास है और वे अपने प्रपन्न भक्तों के भव बंधनों को छिन्न भिन्न कर देते हैं। काशीपुर में स्वयं भगवान विश्वनाथ विराजित हैं, जो राम नाम का तारक मंत्र देकर सभी को मोक्ष का अधिकारी बना देते हैं। बरसाने नंदगांव में नंद नंदन बसते हैं और वे ही दयामय प्रभु वृंदावन बिहारी आनंद कंद श्री श्री कृष्णचंद्र के नाम से वृंदावन में निवास करते हैं। कालीदह में गोविंद का निवास है और उन्हें ही गोवर्धनधारी गिरधार लाल कहते हैं। हरिद्वार में भगवान यदुपति और प्रयाग में भगवान बेनी माधव हैं। गया में गदाधर और गंगा सागर में कपिल मुनि का वास है। चित्रकूट में जगत जननी सीता और लक्ष्मण के साथ महाराज श्री रामचंद्र जी निवास करते हैं। पंढरपुर में श्री विट्ठल स्वामी हैं और दक्षिण में कावेरी के तट पर भगवान श्री रंगनाथ का वास है।
भगवान श्री रंगनाथ का नाम सुनते ही आंडाल के रोमांच हो आया और उसकी आँखों में प्रेम के आंसुओं की धारा बरस पड़ी। उसने विहल होकर अपने इष्ट देव के संबंध में अधिक जानने की इच्छा प्रकट की। तब विष्णु चित्त सुनाने लगे। इक्ष्वाकु के यज्ञ की पूर्ति के लिए ब्रह्मा जी की प्रार्थना पर भगवान विष्णु वहाँ प्रकट हुए। भगवान का साक्षात्कार हो जाने पर इक्ष्वाकु कृतार्थ हो गए और ब्रह्मा की आज्ञा से वे सरयू के तट पर अयोध्या में तपस्या करने लगे। तपस्या से प्रसन्न होकर ब्रह्मा ने इक्ष्वाकु से वर मांगने के लिए कहा। इक्ष्वाकु ने यही वर मांगा कि भगवान विष्णु का यही अवध में अवतार हो और वे श्री रंगनाथ जी के रूप में उनके कुलदेव रहें। ब्रह्मा ने उन्हें मुँह मांगा वरदान दे दिया। भगवान श्री रामचंद्र जी जब लंका को जीत कर अयोध्या आए तो उनके साथ विभीषण भी पधारे थे। वे जब लंका जाने लगे तो उन्होंने भगवान से कहा कि आपका वियोग मेरे लिए सर्वथा असहनीय है, इसलिए मुझे ऐसी कोई वस्तु दीजिए जिससे मेरे हृदय को धीरज हो। विभीषण के अटल प्रेम को देखकर भगवान श्री रामचंद्र जी ने उन्हें श्री रंगनाथ जी की प्रतिमा दी। जब विभीषण कावेरी तट पर आए तो वे किसी दूसरे यज्ञ अनुष्ठानों में संलग्न हो गए। फिर भगवान श्री रंगनाथ जी ने लंका जाना अस्वीकार कर दिया और विभीषण ने वहाँ भगवान की मूर्ति स्थापित की। विभीषण भगवान की पूजा अर्चना के लिए नित्य लंका से यहाँ आया करते थे। भगवान श्री रंगनाथ का वर्णन सुनकर आंडाल की उत्कंठा और भी तीव्र हो गई। उसने पिता से भगवान की प्राप्ति का साधन पूछा। अब आंडाल के लिए एक क्षण भी वियोग असहनीय था। अब तो जिस प्रकार हरि मिले, वही बात आंडाल को प्रिय थी। उसने मार्ग शीर्ष का व्रत किया। एक रात में वह देखती है कि प्रभु जी स्वप्न में उससे मिलने आए हैं। इस आनंद का क्या कहना? वह उठी और भगवान को अखबार में बांधने चली ही थी कि वह छलिया खिसक गया। उसे तो तरसाने में ही आनंद आता है। आंडाल की विरह व्यथा बढ़ती ही गई। उसके प्राण रात दिन जीवन भर में, जीवन धन में अटके रहते थे। वह उसी का नाम जपती, उसी का कीर्तन करती और उसी की धुन में डूबी रहती। उसकी आँखों में, हृदय में, प्राणों में, रोम रोम में श्री रंगनाथ जी ही छाए हुए थे। वह रोती और दहाड़ मारकर छाती पीटती। स्वप्न में आकर तुमने मिलने का जो उपक्रम किया है, उससे तो मेरे भीतर की विराग्नि और धधक उठी है। यो तड़पाने में तुम्हें कौन सा रस मिलता है? हाय, एक क्षण भी तुम्हारे बिना रहने, रहा नहीं जाता मुझसे।
देव, मेरे जीवन धन, यदि मेरे प्राणों की इस आकुल तड़प से तुम्हारा कठोर हृदय तनिक भी पसीजे तो अभी आकर मुझे अपने चरणों में स्वीकार कर लो। प्रभु, मेरे प्राणधार, सीता की सुधि लेने के लिए तुमने समुद्र में पुल बंधवाया और रावण को मारकर उसे अयोध्या लौटाए। शिशुपाल का वध करके रुक्मणी को अपनी शरण में ले लिया। द्रौपदी, गज, गणिका और गोपियों के टेर सुन ली, परंतु मेरी ही बार इतना विलंब क्यों कर रहे हो? मैं जानती हूँ कि मैं अपराधिनी हूँ, परंतु जैसी भी हूँ तुम्हारी हूँ। तुम ही मेरे प्राण वल्लभ, जीवन सर्वस्व और अवलंब हो। तुम्हें छोड़कर किसी की शरण में नहीं जाऊँगी। जिस प्रकार चकोर चंद्रमा को और चातक घनश्याम को चाहता है, वैसे ही मेरा हृदय तुम्हारे देखने, तुम्हें देखने के लिए व्याकुल होता है। आंडाल सदा अपने शरीर से ऊपर उठी रहती थी। वह अपने बाहर भीतर सर्वत्र अपने प्राण वल्लभ प्रभु के अतिरिक्त और किसी वस्तु को देखती ही नहीं थी। वह शरीर से विष्णु चित्त के बगीचे में रहती थी, किंतु उसका मन नित्य वृंदावन में विचरता रहता था। वह गोपियों के साथ खेलती और मिट्टी के घरौंदे बनाती। इतने में ही श्री कृष्ण आकर उसके घर, उसके घरौंदे को ढा देते और हंसने लगते। कभी वह गोपियों के साथ सरोवर में स्नान करने लगती और प्रियतम श्री कृष्ण आकर उन सबके वस्त्र को उठाकर ले जाते और कदम पर चढ़कर बैठ जाते। कभी कभी वह मन से ही वृंदावन में विचरती और रास्ता चलने वालों को से पूछती, क्या तुमने मेरे प्राणवल्लभ को इधर कहीं देखा है? क्या किसी को मेरे कमल नयन का पता है? और अपने आप ही अपने प्रश्नों का उत्तर भी दे देती, अजी देखा क्यों नहीं है? वह तो वृंदावन में बांसुरी बजाकर गोपियों के साथ विहार कर रहा है। बसंत ऋतु में वह कोयल को संबोधन करके बड़े करुण स्वर में कहती, अरे ओ कोयल, मेरा प्राणवल्लभ मेरे सामने क्यों नहीं आता? वह मेरे हृदय में प्रवेश कर मुझे अपने वियोग से दुखी क्यों कर रहा है? मैं तो उसके लिए इस प्रकार तड़प रही हूँ और उसके लिए यह सब मानो निरा खिलवाड़ ही लगता है। एक दिन जब वह अपने प्रियतम भगवान के विरह में अत्यंत व्याकुल हो गई, भगवान रंगनाथ ने स्वप्न में मंदिर के अधिकारियों को दर्शन देकर कहा, मेरी प्रियतमा आंडाल को मेरे पास ले आओ। इधर उन्होंने विष्णु चित्त को भी स्वप्न में दर्शन देकर कहा, तुम आंडाल को लेकर शीघ्र मेरे पास चले आओ, मैं उसका पाणी ग्रहण करूँगा। यही नहीं, उन्होंने स्वप्न में आंडाल को भी दर्शन दिए और उसने देखा कि मेरा विवाह बड़ी धूमधाम के साथ श्री रंगनाथ जी के साथ ही हो रहा है।
उसका स्वप्न सच्चा हो गया। दूसरे ही दिन श्री रंगनाथ जी के मंदिर में आंडाल और उसके धर्म पिता विष्णु चित्त को लेने के लिए कई पालकियाँ और दूसरे प्रकार का लवाजमा भी आया। ढोल बजने लगे, शंख की ध्वनि होने लगी, वेद पाठी ब्राह्मण वेद पढ़ने लगे और भक्त लोग आंडाल और उसके स्वामी श्री रंगनाथ जी की जय बोलने लगे। आंडाल ने प्रेम में मतवाली होकर मंदिर में प्रवेश किया और तुरंत वह भगवान की शेषशैया पर चढ़ गई। इतने में ही लोगों ने देखा कि सर्वत्र एक दिव्य प्रकाश छा गया और उस प्रकाश में देवी आंडाल सबके देखते ही देखते बिजली सी चमक कर विलीन हो गई। प्रेमी और प्रेमास्पद एक हो गए। आंडाल के जीवन का कार्य आज पूरा हो गया। वह भगवान नारायण में जाकर मिल गई। दक्षिण के वैष्णव मंदिरों में आज भी आंडाल के विवाह का उत्सव प्रति वर्ष सर्वत्र मनाया जाता है। विष्णु चित्त ने भी अपना शेष जीवन भगवान श्री रंगनाथ और उनकी प्रियतमा श्री आंडाल देवी की उपासना में व्यतीत कर भगवत धाम को प्राप्त किया। लोगों को इस कथा में आश्चर्य और शंका करने की कोई गुंजाइश नहीं है। यह भगवान की प्रतिज्ञा है कि जो पूरी तरह समर्पित होकर और दृढ़ विश्वास से मेरे पास आएगा, मैं उसको इसी तरह अपने आप में समा लूँगा। हम संसारी जीवों के लिए जो असंभव प्रतीत होता है, वह भगवान और उनके भक्तों के लिए बहुत साधारण बात होती है।